हेलो बच्चा लोग, welcome to the class. It's your master teacher Sachin Upadhyay. Welcome to Vedantu NEET Made EJEE platform. So how's the जोश? जोश शुड बी हाई बच्चा पार्टी, आपका होना चाहिए जोश एकदम हाई। लेक्चर वन के अंदर हमने बेसिक चर्चा की थी, हमने इंट्रोडक्शन लिया था, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, इन सब पर बात करा था। और बच्चों आज के क्लास में हमारा जो मेन थीम है वो है Average Speed and Velocity और एग्जाम्पल्स। ये जो छोटे-छोटे प्यारे-प्यारे वीडियोस हैं ना, मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि अगर आप ये वीडियोस को बहुत दिल से सुनोगे तो फिजिक्स के साथ आपको इश्क मोहब्बत हो जाएगा। You will be in love with physics after watching all the session of kinematics. अगर काइनेमेटिक्स जीरो था आपका, तकलीफ देता था, तो वॉच this session. ये तो खैर यूट्यूब की बात हो गई बच्चों, और आप लोगों को पता ही है कि हमारे वेदांतु की प्लेटफॉर्म से बारह सौ से भी ज़्यादा बच्चे इस बारी NEET 2021 में क्वालिफाई किए हैं। वो बच्चे जिन्होंने सब्सक्रिप्शन लिया था, वो बच्चे जो हमारे वेदांतु के प्लेटफॉर्म पर ज्वाइन होकर के पढ़े थे, सब्सक्रिप्शन लिए थे। और एक बहुत बेहतरीन बात, ऑल इंडिया रैंक फाइव भी हमारे प्लेटफॉर्म से है। थाउजेंड से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स क्वालिफाइड हुए हैं बच्चा, चार सौ चालीस प्लस बच्चे रिपीट किए थे, उनका भी नीट में बहुत बेहतरीन स्कोर आया। यानी भारत का कोई भी कोना ऐसा नहीं है जहां पर वेदांतु के बच्चे अब डॉक्टर बनने ना जा रहे हों। सो आप अपनी इस जर्नी को भी बेहतरीन कर सकते हो। अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी के स्टूडेंट्स हो, दो हज़ार बाईस में आप अपनी एग्जाम देने वाले हो या दो हज़ार तेईस में देने वाले हो, आपको पता है कि रिकॉर्डेड वीडियोस मैं आप लोगों के लिए दो हज़ार तेईस तक खत्म करूंगा, बाकी नीट की सीरीज तो चलती रहेगी। सो बच्चों ये बहुत बेहतरीन समय है, मात्र आपको पंद्रह दिन की फीस पे करनी है, पंद्रह दिन आपको फ्री मिलेगा। आप हमारे वेदांतु के लाइव क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर अमेजिंग टीचर्स आपको आपकी जर्नी को बेहतरीन बना रहे होंगे। आप अपने डाउट पूछ सकते हो, आपको मॉड्यूल मिल जाएगा, एवरीथिंग इज अवेलेबल। नीट की प्रिपरेशन के लिए जिन चीज़ों को जरूरत है वो हमारे वेदांतु के वेव प्लेटफॉर्म पर है। वो बच्चे जो सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं तो आ जाओ यार लाइव क्लासेस के अंदर, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, भूलना मत। आप लोगों को अप्लाई करना है सुप्रो कोड बच्चा, और हम चाहते हैं कि जैसे बारह सौ से भी ज़्यादा बच्चों ने इस बारी हमारे नीट के प्लेट, अ, नीट में बच्चों ने स्कोर किया है, बारह सौ से भी ज़्यादा बच्चे क्वालिफाई किए हैं, तो मैं चाहूँगा, आशा करूँगा, उम्मीद करूँगा कि आप भी लाइव क्लासेस ज्वाइन करो और अगले साल पच्चीस सौ से भी ज़्यादा बच्चों का टारगेट होना चाहिए। होगा ना बच्चों? So just write down in the comment box hashtag proud Vedansh, hashtag S S P N, Baba S S P के बच्चा हो तो hashtag S S P N comment करना भूलना मत। And if you are new on this platform, make sure that you people are part of family. तो नीचे जो सुंदर सी खूबसूरत सी रेड वाली बटन है उसे दबा करके ज्वाइन कर लीजिए and don't forget to press the bell icon. ठीक है, तो स्टार्ट करें Average Speed and Velocity. तैयार हो बच्चा विद फुल जोश? That's amazing. चलो आ जाओ। तो अब हम बात करेंगे Average Speed and Average Velocity का। देखिए बच्चा, बहुत सिंपल तरीके से समझाएंगे। अगर आप अलग-अलग किताबों को पढ़ते होंगे, कोई रेफरेंस बुक यूज़ करते होंगे, तब आपको बड़ी सारी चीज़ें बताएंगी, बताई जाती हैं, लेकिन मैं आपको फिजिक्स को आसान करके समझाना मेरा हमेशा से ध्येय है। पिछले तीन चार साल से यूट्यूब पर पढ़ा रहा हूँ और मेरा हमेशा से एक ही टारगेट है कि जब भी आप मुझसे पढ़ो ना तो फिजिक्स के साथ आपको प्यार हो जाए। And trust me, you will be in love with physics if you are watching my video lectures from your heart. आइए Average Speed की बात करते हैं। सो, बच्चा Average Speed को इस तरीके से डेनोट करते हैं। डेनोट करना किस तरीके से करते हैं वो आपकी मर्जी, उससे कोई फ़र्क भी पड़ता नहीं है, क्योंकि NEET exam में कैसे करते हो वो मैटर नहीं करता, अप्रोच मैटर करता है। तो बच्चा Average Speed का फॉर्मूला होता है टोटल डिस्टेंस यानी path length divided by the time interval. ठीक है, जितने समय में पार्टिकल ने जितनी दूरी तय की है वो उसका Average Speed है। अगर हम बात करें इसके यूनिट की तो डिपेंड करता है, मीटर पर सेकेंड भी हो सकता है या फिर किलोमीटर प्रति आवर भी हो सकता है। जब भी किलोमीटर प्रति घंटे को आप मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर रहे हो तो पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करिएगा, और अगर बच्चों आप मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर में जा रहे हैं तो अट्ठारह बटे पाँच से इसको मल्टीप्लाई करिएगा। क्यों? क्योंकि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है और एक घंटे में छत्तीस सौ होता है। इसे आप कट करेंगे तो पाँच बटे अट्ठारह ही आता है, लेकिन जब आप इसे शिफ्ट करोगे तो एटीन बाई फाइव। इसका यूनिट भी समझ में आ गया। फिर Average Speed कभी भी डायरेक्शन पर मैटर नहीं करता। क्यों? क्योंकि यहां पर डिस्टेंस आ रहा है और डिस्टेंस तो हमेशा पॉजिटिव होता है, तो ये बच्चा ये भी हमेशा क्या रहता है, पॉजिटिव ही रहता है, ये कभी भी नेगेटिव नहीं रहता। कौन? Average speed. एग्जाम्पल लेते हैं, आप चिंता मत करो। जैसे मान लीजिए हमने यहां पर एक ग्राफ लिया है, ये आपका जीरो, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, ठीक। आपका पार्टिकल या व्हीकल या कार ए, ए से स्टार्ट करता है, फिर बी पर जाता है और फिर यहाँ पर शार्प टर्न लेके तुरंत सी पर आता है, नीचे कोई डिस्टेंस कवर नहीं करता। और ये जर्नी वो कवर करता है बच्चा फोर आवर्स में, ये टोटल चार घंटे में कवर करता है। आपसे पूछा जाए Average Speed क्या है, तो यहाँ पर जो Average Speed हुआ उसकी वैल्यू हो जाएगी टोटल डिस्टेंस यानी दस, बीस, तीस और वापस टर्न लिया तो चालीस बटे में चार, यानी कितना हो गया टेन किलोमीटर पर आवर, यानी दस किलोमीटर प्रति घंटा। तो बच्चा Average Speed एक घंटे में दस किलोमीटर दिखा रहा है, चालीस किलोमीटर से कवर करना है।
तो कितने घंटे में जाएगा? चार घंटे में। बट यहाँ पर मैं एक सवाल पूछूंगा, वीडियो को रोकना और फिर मेरे सवाल का आंसर देना। क्या Average Speed हमें एग्जैक्ट वैल्यू देता है, एग्जैक्ट आइडिया देता है? जैसे मैं गिरनार के जंगल जाने वाला हूँ समाधि लेने के लिए, <laughs> ऐसा नहीं है, बट हाँ पहले I was trying कि हम लोग उदयपुर जाएंगे, लेकिन now we have decided कि कुछ दिन तो बिताइए गुजरात में, गुजरात से निकल रहे हैं उसको एक्सप्लोर नहीं किया, तो हम बेसिकली जा रहे हैं द्वारका, सोमनाथ और गिर। तो अगर मैं गूगल मैप ओपन करूँ और वो दिखाता है मुझे कि Average Speed है आपका 80 किलोमीटर पर आवर, तो क्या लगता है आपको कि अस्सी किलोमीटर और 800 किलोमीटर है, 80 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से जाएं तो मैं आठ घंटे में पहुंचूंगा? क्या ये सत्य है कि मैं अगर 80 किलोमीटर के हिसाब से, 80 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलूं तो मैं एग्जैक्टली आठ घंटे में पहुंचूंगा? आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। आंसर है नहीं सर। क्यों? क्योंकि एवरेज का मतलब सिर्फ एक अप्रॉक्स वैल्यू है। ये भी तो हो सकता है रास्ते में हम चाय पानी माता श्री के साथ कहीं बैठ कर कर रहे हो, अपने दोस्तों के साथ कर रहे हो, गाड़ी रुक गई। एवरेज आपको सिर्फ एक आइडिया देता है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं देता। एग्जैक्ट वैल्यू देगा आपके थर्ड लेक्चर में, जिसको हम इंस्टेंटेनियस वर्ड से नाम से जानेंगे। तो आप थोड़ा सा सब्र रखिए, यहां पर सिर्फ इतना समझिए कि एवरेज वास्तव में हमें कभी भी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं देता। आप ये पॉइंट समझ पाए हो अच्छे से तो प्लीज कमेंट कर देना यस सर, हम इस वीडियो को सुने हैं और इस पॉइंट पर लगभग सात आठ मिनट वाला सेशन चल रहा है, सातवें आठवें मिनट पर हम पहुंचे हैं एंड हमें बात समझ में आई। जैसे एक किलोमीटर ट्रेन की रफ्तार अगर दी जाती है साठ किलोमीटर प्रति घंटा और एक सौ बीस किलोमीटर जाना है तो क्या वो दो घंटे में चला जाएगा? नहीं, कभी भी नहीं जाएगा। ट्रेन है, मोदी सरकार है, <laughs> धीरे धीरे चल के है, ऐसी बात नहीं है। एवरेज हमें कन्वीनियंट वैल्यू देता है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं देता। एग्जैक्ट हमें देने वाले टर्म्स दूसरे लोग हैं, वो हम बताते हैं कि कैसे। चलिए आइए, तो ये हमारा Average Speed हो गया। अब ऑलवेज पॉजिटिव होता है, यूनिट बता दिए, तरीका बता दिए और सवाल भी करेंगे। अब आइए average velocity पर। बच्चा Average Velocity होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम, बस ओनली डिफरेंस यही है, net displacement upon time, net displacement upon time. Unit भी वही है, बट डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है, जीरो भी हो सकता है। इसीलिए हमारा Average Velocity पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। यूनिट मीटर पर सेकेंड है या फिर आप कह सकते हो किलोमीटर प्रति घंटा है, दोनों हो सकता है। इसी सवाल के अंदर अगर आपसे Average Velocity पूछा जाता तो वो यहां से स्टार्ट करके यहां तक पहुंचा, ये इनिशियल है, ये फाइनल है। तो बच्चे इसका वैल्यू हो गया फाइनल से इनिशियल माइनस करेंगे तो 20 माइनस 0 यानी 20, और चार घंटे में पहुंचा है यानी कि 5 किलोमीटर पर आवर, ये उसकी वेलोसिटी हुई, Average Velocity.
बात समझे? तो Average Speed अलग चीज़ है और average Velocity एक अलग चीज़ है। Average Velocity आपको क्या देगा, क्योंकि ये डायरेक्शन पर भी मैटर करता है। ये सीधा बताता है कि भाई साहब अगर शॉर्ट पाथ होता तो फिर पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आप पहुंच जाते हैं। बात आई समझ में? एग्जाम्पल के तौर पे भी गुजरात का नक्शा आप कभी देखेंगे बच्चा, अरे छोड़ो गुजरात का नक्शा नहीं, कुछ और ही दिखाते हैं। हाँ, हमारे भारत माता का कुछ इस तरीके से नक्शा है और अरे यार मैं गलत ना बना दूँ, अच्छा चलो एग्जाम्पल के तौर पे, अरे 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 ठीक है चलो कोई नहीं। यहाँ हमारा शहर सूरत है और यहाँ है द्वारकाधीश, अब और यहाँ है पूरा हमारा अरब सागर। अभी सूरत से हमें द्वारकाधीश जाना है तो हम ऐसे ही जाएंगे, पानी से तो जाएंगे नहीं। अगर पानी से जा रहे होते तो ये Average Velocity था, और अगर ऐसे जा रहे हैं तो Average Speed है। तो ऑब्वियस सी बात है कि Average Speed और एवरेज डिस्प्लेस, अ, वेलोसिटी में डिफरेंस है कि Average Velocity आपका शॉर्टेस्ट बताएगा कि शॉर्टेस्ट पाथ को फॉलो किए तो रफ्तार क्या थी, और Average Speed क्या था कि हम जैसे जैसे पार्टिकल को चलाए तो वेलोसिटी है। ठीक है, बात एकदम चमका, बढ़िया। तो हमारे पास Average Speed भी आ गया, हमारे पास Average Velocity भी आ गया, और Average Velocity पॉजिटिव नेगेटिव भी हो सकता है। सर नेगेटिव हो सकता है, उसका एक एग्जाम्पल दो। ये लो भैया, ये माइनस दस, पार्टिकल अगर यहाँ आया होता तो माइनस दस माइनस जीरो डिवाइडेड बाई चार घंटा या जो जितना टाइम लगा हो जितना टाइम, तो आप डिवाइड कर दीजिए। ठीक, तो ये चीज़ है Average Speed का, Average Velocity का। बातें याद रखो, नोट डाउन कर लो। Average Velocity कभी भी नेगेटिव, सॉरी Average Speed कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, वह हमेशा पॉजिटिव रहता है। लेकिन जो एवरेज स्पीड है वो पॉजिटिव, सॉरी वो हमेशा पॉजिटिव रहता है और Average Velocity पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो हो सकता है। यूनिट क्या है? मीटर पर सेकेंड है, किलोमीटर पर आवर है। अगर किलोमीटर पर आवर है हम उसे मीटर पर सेकेंड में बदलेंगे तो हमें फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना होगा, उसका ठीक उल्टा vice versa eighteen by five. Next point ये आता है कि इनका एक प्यारा सा सवाल करते हैं, आइए देखिए Average Speed का बहुत बेहतरीन सवाल। देखो ध्यान से, जैसे एक बहुत प्यारा एग्जाम्पल है और कैसा भी सवाल हो आप Average Speed का, अगर आप इस लॉजिक को फॉलो करोगे तो कभी भी गलत नहीं होगा। तो एक पार्टिकल है जिसने सबसे पहले डी वन जितना डिस्टेंस तय किया बच्चा इतने स्पीड से, वी वन जितने स्पीड से, फिर उसने डी टू जितना स्पीड, अ, डिस्टेंस कवर किया वी टू स्पीड से। आपसे बोला जाता है इसका Average Speed बताओ। अब Average Speed का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. तो डिस्टेंस तो हमारे पास है पर टाइम नहीं है, तो सिंपल फंडा लगाने का, मान लीजिए कि ये वाला तय करने के लिए लगने वाला टाइम टी वन है, ये वाला तय करने के लिए लगने वाला टाइम टी टू है। हर बारी बच्चा Average Speed आप इसी फॉर्मूले से ही करिएगा, ऐसे जैसे मैं बता रहा हूं। तो टोटल डिस्टेंस कितना हुआ D one plus D two, और टोटल टाइम कितना हुआ T one plus T two.
क्या स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम? हाँ। क्या स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम? हाँ। तो टाइम बराबर क्या होगा? डिस्टेंस अपॉन स्पीड। गजब। टाइम बराबर क्या होगा? Distance upon speed. बात चमका बच्चा लोग, फील आया बच्चा लोग? अरे स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड ही होगा ना यार, रख दो। So D one plus D two upon D one upon V one plus D two upon V two. अभी तीसरा डिस्टेंस भी हो सकता था कि एक और डिस्टेंस चला इतने स्पीड से, एक और डिस्टेंस चला इतने स्पीड से, एक और डिस्टेंस चला इतने स्पीड से। People are getting my point, people are getting my point. तो distance divided by speed would be what? Time. Time निकल जाएगा तो हम Average Speed निकाल सकते हैं। अब कुछ भी सवाल आ सकता है कि राम है 10 किलोमीटर चला इतने स्पीड से, श्याम है 50 किलोमीटर चला इतने स्पीड से। तो आप हर बार ये देखा करो कि क्या आपके पास डिस्टेंस है तो पूरा टोटल हो जाएगा, क्या आपके पास स्पीड है तो हो जाएगा। अब आपको एक शॉर्टकट समझाते हैं। अगर पार्टिकल दो समान दूरी चलता है सेम सेम, जैसे हम कहें घर से निकलकर ऑफिस पहुंचे और ऑफिस से वापस घर आए, तो ऐसा तो है नहीं कि डिस्टेंस बदल जाएगा। भाई घर से ऑफिस जितना दूर है, ऑफिस से घर भी उतना ही दूर है, डिस्टेंस सेम हो गया। तो अगर डिस्टेंस सेम हो जाता है बच्चा, तो D one is equal to D two is equal to D हो जाता है। तो यही Average Speed का फॉर्मूला आपके सामने है, D plus D two D upon D by V one plus D by V two. So D से डी सब कट जाएगा, तो आंसर आएगा two V one V two upon V one plus V two. ये शॉर्टकट है मुन्ना बच्चा पार्टी, मेरे लाल बाल गोपाल, इसे याद रखें। कब लगाएंगे? जब दो डिस्टेंस सेम हो और Average Speed पूछा है। जैसे मैं बोलूं एक आदमी चला घर से ऑफिस के लिए 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार, फिर ऑफिस से घर आया 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार, और वहां डिस्टेंस नहीं दिया है क्योंकि डिस्टेंस की जरूरत ही नहीं, कट जाएगा ठीक ही। तो डायरेक्टली आप ये शॉर्टकट लगा दो। कब लगाओगे? जब डिस्टेंस इक्वल होगा तब। डिस्टेंस इक्वल नहीं है तब नहीं करना है। Picture clear? Well done. चलो तो शॉर्टकट हो गया अपना। एक और शॉर्टकट ले लो। अगर 3 इक्वल डिस्टेंस है, यहाँ एक और होता और तीनों डिस्टेंस सेम होते, ठीक है, तब ये लगता three V one V two V three upon V one V two V two V three plus V one V three. रटो मत बच्चों, इसे खाली फील कर लो। कैसे आया, मुझे कैसे ये याद है, तो मैंने एक बार इसको समझा हुआ है।
आप इसी देखो, मेन तो ये है, मेन तो ये है कि d plus d plus d upon d by v one, d by v two, d by v three, d d cut जाएगा, थ्री आएगा, नीचे वाला एलसीएम ऊपर गया, ले दे के यही आएगा। तो दो इक्वल डिस्टेंस, तीन इक्वल डिस्टेंस का सवाल हो सकता है, बट उससे ऊपर सवाल नहीं हो सकता। तो आप ये दोनों को अच्छे से दिमाग में फिट कर लो कि जब हमारा इक्वल डिस्टेंस होता है, दो इक्वल डिस्टेंस, तो हम कैसे Average Speed निकालेंगे, और अगर तीन इक्वल डिस्टेंस होगा तो हम कैसे Average Speed निकालेंगे, बराबर। चलो आगे बढ़ते हैं। एक average velocity का बहुत बेहतरीन सवाल लेते हैं बच्चा, क्योंकि आगे के क्लास में आपको बहुत काम आएगा। कई बारी क्या होगा कि आपको ना ऐसे इक्वेशंस दिए होंगे कि जो हमारा पार्टिकल का पोजीशन है वो इस हिसाब से बदलता है, t square plus four t plus one, और आपसे बोलेगा सवाल में कि बताइए t बराबर एक सेकेंड से लेकर के t बराबर दो सेकेंड टाइम इंटरवल रहेगा बच्चा, इतने समय से इतने समय तक, इतने समय से इतने समय तक वेलोसिटी क्या थी, यानी वो एक तरह से Average Velocity ही है। अब Average Velocity का जो फॉर्मूला है वो आपका क्या है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। और डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल। अरे तो हम ऐसे ही लिखेंगे ना, delta x upon delta t. Physics में डेल्टा का मतलब होता है चेंज। देखो बच्चों, एक ये वाला एग्जांपल लिया था, इसमें Average Velocity निकालने के लिए हमने वही किया, फाइनल माइनस इनिशियल ही किया है। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपके NEET में आते हैं। इक्वेशन गिवन होगा, टाइम इंटरवल दिया होगा और आपसे Average Velocity पूछेगा, तो क्या करिएगा, delta x upon delta t. और डेल्टा का मतलब होता है चेंज, चेंज का मतलब होता है x F minus X I upon T F minus में टी आई। बुझे? ठीक है। अब एक्स एफ के जगह पर क्या होगा, तो एक्स एफ का मतलब हुआ एक्स के इक्वेशन में टी का फाइनल वैल्यू रखो, दो का स्क्वायर चार, चार दूनी आठ प्लस एक माइनस एक प्लस चार प्लस एक divided by final time minus initial time, दो माइनस एक, दो में से एक गया तो एक, तो आठ चार बारह एक तेरह और चार दो छः, तेरह में से छः गया तो कितना, सात, सेवन मीटर पर सेकेंड और किलोमीटर पर आवर। ये आपका Average Velocity का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप समझ लीजिए, क्योंकि ऐसे सवाल अक्सर NEET वाले लोग पूछते रहते हैं। Average Speed के बड़े सारे क्वेश्चंस हैं, ऐसा नहीं है कि बस ये खत्म हो गया।
काइनेमेटिक्स अपने आप में बहुत बड़ी ब्रांच है बच्चों, और लाइव में भी आकर के आपको सिखाएंगे, बट पहले मैं चाहता हूँ छोटे-छोटे वीडियो से आप अपनी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी रखो, ताकि जब हम लाइव करें 2023 वाले बच्चों के लिए तो आप पीछे ना रहो मेरे बच्चा पार्टी, ठीक है ना। चलो दैट्स ग्रेट। और मेरा ये इनिशिएटिव इसलिए भी था क्योंकि लाइव क्लास में बहुत सारे लोग बकैती करते हैं और रिकॉर्डेड में बच्चा पढ़ता है ढंग से, रियल ईमानदारी से पढ़ता है, तो उनके लिए हार्डवर्क है, ठीक। चलिए बढ़िया, शानदार, ज़बरदस्त, वाह वाह, आनंद की अनुभूति भी आ गई है, बल्ले बल्ले भी हो गया है। चलिए तो सात metre per second, four plus eight plus one minus one plus four plus one divided by this and that, seven metre per second. Clear है। अब आप चाहो तो एक क्वेश्चन हम आपको होमवर्क के लिए दे देते हैं, बट ये होमवर्क आपका प्राण निकाल सकता है <coughs> बट डरना मत, कर लोगे आप। तो एक पार्टिकल अपने टोटल डिस्टेंस का आधा डिस्टेंस v1 रफ्तार से चलता है, बाकी के बचे आधे डिस्टेंस में लिए गए समय के आधे टाइम में रफ्तार उसका v2 है और आधे टाइम में रफ्तार उसका v3 है। तो बताइए Average Speed कितना हुआ, बताइए Average Speed कितना हुआ। आई रिपीट द क्वेश्चन, एक पार्टिकल टोटल डिस्टेंस का आधा distance v by two, v one से चला, बाकी बचे हुए आधे डिस्टेंस में लगने वाले टाइम के आधे टाइम में the dist-, uh, the speed is v2 and remaining half time the speed was v3. So calculate the average speed. ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को मुझे इस वीडियो के टैग, इस वीडियो के लिंक के साथ टैग करना है इंस्टाग्राम पे, Sachin underscore sir underscore physics. मैं जहाँ भी रहूँगा जंगल से लायन को दिखाऊंगा आपको, लेकिन मैं ये आंसर चेक करने वाला हूँ। ये वीडियो अभी दो तीन दिन बाद पब्लिश हो रही होगी आपके पास, ठीक है, ठीक, पक्का। चलो बहुत बढ़िया। सो ये रहा हमारा Average Speed का सवाल जो कि मैंने आपको होमवर्क के लिए दिया, और ऐसे बहुत सारे सवाल हैं, पहले वीडियो में ही बताया था। डीसी पांडे का एमसीक्यू वाला बुक खरीदो बच्चा, 2023 के स्टूडेंट्स हो तो अपनी प्रिपरेशन को शानदार बनाओ, मैं आपके साथ हूँ इस जर्नी में। अगर आप वेदांतु के प्लेटफॉर्म से पढ़ रहे हो, सब्सक्रिप्शन ले चुके हो, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वहाँ पर अमेजिंग टीचर्स आपको गाइड करने के लिए हैं, आपके डाउट सॉल्व करने के लिए हैं, आपको Crash Course बताएंगे, आपको छोटे-छोटे चैप्टर्स का अलग से पॉइंट समझाएंगे, आपके डाउट लाइव क्लास में सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन वो बच्चे जो यूट्यूब से सिर्फ मुझसे पढ़ रहे हो, मैं उनको ये रिकमेंड करूँगा, प्लीज़ एमसीक्यू की एक बुक खरीदो, लेक्चर देखो और अपनी तैयारी करते रहो, ठीक है। चलो बच्चा, so see you all in the next class. Video को छोटे-छोटे बाइट्स वाले वीडियो से ही पढ़ेंगे। अब हमारा तीसरा लेक्चर आएगा, वो होगा इंस्टेंटेनियस वाला, that is going to be very खास। So will continue in the third class. Till then, do whatever you want to do, man, but don't trouble your mom. Take care, bacha party. Love you all. Jai Hind. Bye bye. Take care.